हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। यहाँ पर आज आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जलवायु से जितने भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में बने हैं उनको हम डायग्राम के थ्रू याद कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए जो भी आपका थ्योरी का पार्ट है और जो भी बॉक्स के अंदर ghatna chakra में दिया रहता है एक्सप्लेनेशन, उनको हमने किस पार्ट में कन्वर्ट कर दिया है, ये डायग्राम के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। देखिए, ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो, थोड़ा इंटरेस्ट बना रहे। इसको पढ़ने के बाद आप क्वेश्चन करिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका ghatna chakra का छूटेगा नहीं। ठीक है, तो ये देखिए पूरी तरह से ये डायग्राम के फॉर्म में कन्वर्ट किया गया है। ठीक है, इस पीडीएफ को आप Telegram से डाउनलोड कर लीजिए। जो लोग नए होंगे जान लीजिए, हमारा ghatna chakra का हिस्ट्री और geography अल्टरनेट डे पे चल रहा है। डायग्राम के फॉर्म में आपके पीडीएफ को क्रिएट किया जाता है, इसको पढ़ाया जाता है और आपको क्वेश्चन भी करवाए जाते हैं जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, चाहे वो आईएएस में आए हुए हैं, चाहे वो पीसीएस में आए हुए हैं, चाहे वो आरओ एआरओ में आए हुए हैं। ठीक है, उन सभी को क्वेश्चन को करवाया जाता है। यहाँ पर आपको पूरी तरह से याद ही करवा दिया जाता है। तो मेरा चैनल सिर्फ पढ़ाने के लिए नहीं, याद करवाने के लिए ही आता है। ठीक है, तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। अगर आपको अच्छा लगेगा, नए बच्चे होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन यही बार बार पूछा जाता है कि मानसून की उत्पत्ति कैसे हुई। मानसून की उत्पत्ति कैसे हुई? अरबी भाषा के मौसमी शब्द से हुई। याद रखेंगे, मौसमी शब्द से हुई किसकी? मानसून की उत्पत्ति। अब देखिए, जब मानसून आता है भारत में, जब मानसून प्रवेश करता है, उसके कई फैक्टर हो सकते हैं, कई प्रक्रियाएं हो सकती हैं। तो कौन-कौन सी वो प्रक्रियाएं हैं वो हो सकती हैं। तो पहला प्रक्रिया कौन है? सूर्य का उत्तरायण। पहला क्या प्रक्रिया? सूर्य का उत्तरायण। इसमें क्या होता है, जैसे आप देखे होंगे ये इक्वेटर है, इस जीरो डिग्री इक्वेटर से जब हमारे यहाँ मई जून में गर्मी पड़ती है तो क्या होता है, ये सूर्य भगवान कहाँ होते हैं? सूर्य भगवान उत्तरायण में, मतलब उत्तरी गोलार्ध में उतरे हैं, नॉर्थ हेमिस्फीयर में होते हैं। इसीलिए जब सूर्य का उत्तरायण होता है तो यहाँ पर क्या होगा, ताप ज़्यादा होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा। जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ पर प्रेशर कम होता है। तो पहला फैक्टर यही हो जाता है कि जब सूर्य का उत्तरायण होता है तो भारतीय उपमहाद्वीप में उच्च तापमान होता है और निम्न वायु दाब होता है। तो भारतीय उपमहाद्वीप में क्या हो जाए, वैसे भी जब सूर्य उत्तरायण में होगा भारतीय उपमहाद्वीप में उच्च तापमान और निम्न वायु दाब होता है। तो ये हो गया पहला। देखिए दो फैक्टर आप याद होगा, जैसे मेंस में आपको लिखना है तो ऐसे अगर बना के लिख देंगे तो वहाँ से पूरा पूरा नंबर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर एक प्रकार से मेंस वाला भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता, कोई अलग नहीं आता मेंस में, ऐसे ही आता है। अब देखिए दूसरा फैक्टर क्या होता है, अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र I T C Z inter tropical convergence zones में परिवर्तन। इसमें क्या होता है, जो I T C Z होता है वो भूमध्य I T C Z अगर आपसे कोई पूछे कि ये होता क्या है, आपको अगर कुछ ना पता हो तब इतना कर दीजिए कि विषुवत रेखा पर, भूमध्य रेखा पर एक रेखा होती है, कौन सी, निम्न वायुदाब की पेटी होती है। बस निम्न वायुदाब की, जहाँ निम्न वायुदाब होगा वहाँ बारिश जो होगी ही होगी, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर, यहाँ देखिए विषुवत रेखा है, एक निम्न वायुदाब की पेटी होती है जो भूमध्य रेखा पर स्थित होती है, या I T C Z. क्या होता है, जून के महीने में ये I T C Z कहाँ पे स्थानांतरित हो जाता है, भारतीय उपमहाद्वीप पर स्थानांतरित हो जाता है। जब यहाँ पर रहता है विषुवत रेखा पर तो यहाँ पर मूसलाधार बारिश होती है विषुवत रेखा पर, इसीलिए तो अमेजन के जंगल, कांगो बेसिन ओशन ये सब फॉर्म हुए हैं। ये जब कहाँ पर स्थानांतरित हो जाती है, भारतीय उपमहाद्वीप में, तो भारतीय उपमहाद्वीप में बारिश करती है। तो यही कहा गया है यहाँ पर कि अंतः उष्णकटिबंधीय क्षेत्र I T C Z में परिवर्तन होता है। परिवर्तन मतलब ये भारतीय उपमहाद्वीप में आ, आ, ऊपर आ जाती है, ठीक है। दूसरा, जब ये ऊपर आ जाती है तो I T C Z वहाँ आ गई, तो यहाँ पर जब I T C Z आ जाती है तो यहाँ पर क्या होता है, उच्च तापमान हो जाता है और निम्न दाब होता है। जब यहाँ उच्च तापमान निम्न दाब होता है तो यहाँ पर एक मेडागास्कर है, मेडागास्कर का नाम आप सुने होंगे, एक द्वीप है बहुत बड़ा सा। तो क्या है, वो इसी मेडागास्कर के आसपास का होता है। जब यहाँ पर उच्च तापमान हो गया हमारे भारत के ऊपर, तो मेडागास्कर पर ये वो निम्न वायुदाब हो गया, तो मेडागास्कर पर उच्च वायुदाब हो जाता है। क्या है, भारत में जब निम्न वायुदाब या उच्च तापमान हो जाता है, जहाँ तापमान उच्च होगा वहाँ वायुदाब निम्न होगा। जब यहाँ पर निम्न वायुदाब उच्च तापमान हो जाता है तो क्या होता है, मेडागास्कर के ऊपर क्या होता है, निम्न व उच्च वायु दाब विकसित हो जाता है। और आप जानते होंगे हमेशा जो हवाएं होती हैं उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलती हैं। तो यहाँ पर हिंद महासागर में जितनी भी हवाएं होंगी वो किस साइड चलेगी, वो किस साइड चलेंगी, उत्तर की तरफ चलेंगी। उत्तर की तरफ मतलब भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ चलेंगी। जब भारतीय उपमहाद्वीप की तरफ चलेंगी तो चाहे जितना आर्द्रता ग्रहण की होंगी हवाएं, चाहे उसमें ह्यूमिडिटी होगी, सब कुछ ऊपर लेके जाएंगी और यहीं से इन मतलब मानसून का प्रवेश होगा एक जून से, ठीक है। तो ये देखिए इतना फैक्टर है। और फैक्टर कौन सा हो सकता है, पूर्वी जेट प्रवाह, पश्चिमी जेट प्रवाह हिमालय की ओर विस्थापित होता है। तो जो पश्चिमी जेट प्रवाह है पहले इधर से चलता था, लेकिन वो इस साइड हिमालय की तरफ विस्थापित हो जाती है और पूर्वी जेट प्रवाह भी इससे संबंधित है। तो इतने फैक्टर काम करते हैं, ठीक है। सूर्य का उत्तरायण, I T C Z ऊपर की तरफ हमारे उपमहाद्वीप में आ जाती है, भारतीय उपमहाद्वीप में जब I T C Z आ जाता है तो उच्च तापमान हो जाता है और निम्न वायुदाब। उच्च तापमान देखिए हमने डायग्राम बना दिया है ताकि आपको याद रहे अच्छे से। उच्च वायुदाब, निम्न वायुदाब। जब यहाँ उच्च वायुदाब आ जाता है तो मेडागास्कर में उच्च तापमान आ जाता है, भारत में बार बार उच्च आ रहा है, ठीक है, ये याद रखिएगा। उच्च तापमान होता है, निम्न वायुदाब होता है I C T G I T C Z के प्रोसेस में, ठीक है। तो मेडागास्कर में उच्च वो क्या होता है, उच्च दाब आ जाता है। हमारे यहाँ निम्न दाब होता है, मेडागास्कर में उच्च दाब होता है, तो हवाएं वहाँ से यहाँ चलती हैं, ठीक है। ये देखिए यही फैक्टर है, तो इतने फैक्टर आपको याद करना है। अब देखिए मानसून का आगमन कहाँ होता है, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर मानसून का आगमन होता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था पेपर में कि मानसून का आगमन कब होता है, तो ये देखिए दक्षिण पश्चिम, यहीं से मानसून का आगमन होता है। मानसून की उत्पत्ति दक्षिण पश्चिम पवन द्वारा होता है। किससे? मानसून की उत्पत्ति दक्षिण पश्चिम पवन द्वारा होता है, याद रखिएगा। बस इतना फैक्टर आप थोड़ा सा मानसून के बारे में याद रखेंगे और अभी आगे आपको बताया जाएगा, ठीक है। अब देखिए यही पूछा गया था सबसे पहले कहाँ पर मानसून का आगमन होता है, केरल में सबसे पहले मानसून का आगमन होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए प्रारंभिक मानसून की अवस्था क्या होती है। मानसून की उत्पत्ति का मुख्य कारण जलीय और स्थलीय भाग का भिन्न भिन्न दर और मात्रा में गर्म होना। मेन चीज़ यही फैक्टर होता है कि जहाँ पर हवा चलने का यही रीजन होता है कि जो जलीय भाग होता है और जो स्थलीय भाग होता है उसका भिन्न भिन्न मात्रा में गर्म होना, इसीलिए हवाएं भी चलती हैं। जब हवाएं चलेंगी तो मानसून की आएगा, ठीक है। ग्रीष्म ऋतु में भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में तापमान बहुत ऊंचा हो जाता है, जिस कारण वहाँ पर क्या होता है, निम्न वायुदाब क्षेत्र विकसित हो जाता है। हम कह रहे हैं कि गर्मी के दिनों में क्या यहाँ पर क्या होता है, तापमान बहुत ऊंचा होता है और उच्च दाब और निम्न वायुदाब विकसित हो जाता है, जिस कारण वहाँ पर निम्न वायुदाब क्षेत्र विकसित हो जाता है। इसके विपरीत हिंद महासागर अपेक्षाकृत ठंडा हो जाता है। अब अगर यहाँ पर कंपटीशन हो और हिंद महासागर में कंपटीशन हो तो हमारे यहाँ तो ज़्यादा ही गर्मी पड़ेगी, गर्मी जून में तो हमारे यहाँ ज़्यादा गर्मी पड़ जाती है, ज़्यादा गर्मी पड़ जाती है तो ताप निम्न वायुदाब हो जाता, उच्च तापमान हो जाता है। तो हवाएं हमेशा उच्च ताप वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर जाती हैं, इसीलिए हवाएं इधर जाती हैं। बस यही कॉन्सेप्ट है, कोई अलग कॉन्सेप्ट इसमें नहीं है, ठीक है। उच्च वायुदाब बना रहता है, अतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र I T C Z inter tropical convergence zone उत्तर की ओर स्थानांतरित हो जाता है, ठीक है। किस लिए? क्योंकि यहाँ उच्च वायु वो, वो क्या होता है, वहाँ पर उच्च वायुदाब बना रहता है। हिंद महासागर में क्या होता है, उच्च वायुदाब होता है, क्योंकि हमारे यहाँ क्या होता है, निम्न वायुदाब है।
तो इसीलिए जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र अभिसरण I T C Z है ये उत्तर की ओर, क्योंकि I T C Z हमेशा उच्च वायुदाब से दूर ही रहता है, जहाँ भी उच्च वायुदाब होगा वहाँ से दूर चला जाता है। तो कहाँ पे उच्च दाब, यहाँ हिंद महासागर में विषुवत रेखा पर उच्च वायुदाब हो जाता है, हमारे यहाँ निम्न होता है। तो ये जहाँ भी I T C Z जाएगा वहाँ निम्न वायुदाब ही होगा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर आ जाता है और हमारे यहाँ बारिश होती है, ठीक है। अब देखिए मानसून का विभाजन कैसे होता है। दो प्रकार के मानसून हमारे भारत में आए आते हैं, ठीक है। एक कौन सा होता है, अरब सागर की शाखा, दूसरा होता है बंगाल खाड़ी की खाड़ी की शाखा। अरब सागर की शाखा, अरब सागर मतलब जो यहाँ से जा रही है मानसून इसकी शाखा, और जो यहाँ से जा रही है इस साइड से उसकी शाखा। अब देखिए जो अरब सागर की शाखा होती है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहली शाखा पश्चिमी घाट में वर्षा करती है, जो पहली शाखा होती है वो पश्चिमी घाट में वर्षा करती है, मतलब जो यहाँ पर एक जून को आती है इस साइड में, तो ये इसकी पहली शाखा यहाँ पर वर्षा करती है। और देखिए दूसरी शाखा कहाँ पर, नर्मदा और ताप्ती से होते हुए मध्य भारत में वर्षा, छोटा नागपुर पठार वर्ष में पठार में वर्षा आदि करती है। तो जो नर्मदा और तापी की वैली है उनसे होते हुए जो मध्य भारत का क्षेत्र है, चाहे छोटा नागपुर पठार उठार हो, उसमें वर्षा करती है। तो दो शाखा हो गई, ये पश्चिमी घाट में वर्षा करती है, चाहे कर्नाटक हुआ, गोवा हुआ, केरला हुआ, यहाँ पर पहली शाखा। दूसरी ये चली जाती है नर्मदा और ताप्ती की घाटी से होते हुए जाती है, मध्य भारत में वर्षा करती है। तीसरी शाखा, ये अरब सागर की शाखा बोल रहे हैं, तीसरी शाखा है सौराष्ट्र और कच्छ में वर्षा करती है। एक ऐसी शाखा होती है जो सीधे यहाँ पर चली जाती है, ठीक है। ये थोड़ा सा कमज़ोर होती है, उतना मजबूत नहीं होती, जो सौराष्ट्र और महाराष्ट्र के भाग हैं ये यहाँ पर वर्षा करती है, ठीक है। तो याद रखिएगा वो सौराष्ट्र और कच्छ के जो भाग हैं वहाँ पर वर्षा करती है, ठीक है। ये तीसरी शाखा है। अब देखिए बंगाल की कौन कौन सी शाखाएं हैं, तो अराकान योमा पर्वत से टकराने के बाद दो भागों में विभाजित हो जाती है। एक कहाँ चले जाती है, गंगा के मैदान तथा पंजाब तक वर्षा करती है, जो आपके यहाँ होती है यही होती है। तो बंगाल की खाड़ी की ये शाखा होती है, यहाँ अराकान योमा पर्वत है, इसी से टकराने के बाद ये किधर जाती है, ये इधर ऐसे ऐसे जाती है, ठीक है। तो ऐसे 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 पूछा गया था कि जब ये आपका ये बंगाल की खाड़ी की शाखा ये पूरब से पश्चिम की ओर जाती है तो इसकी पानी की क्षमता घटती जाती है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा बारिश होगी और यहाँ पर कम बारिश होगी, ठीक है। तो ऐसे मतलब ये बंगाल की खाड़ी एक यहाँ चली जाती है पंजाब तक, ठीक है। दूसरा कौन है, उत्तर व उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र घाटी तक वर्षा करती है। तो यहीं पर जो एक और शाखा है ये कहाँ पर जाती है, ये बंगाल, ये बंग, ये कहाँ पर, ये ब्रह्मपुत्र घाटी में चली जाती है। तो इसका भी दो शाखा में डिवाइड हो जाती है बंगाल की खाड़ी की शाखा। अगर आपसे पूछे बंगाल की खाड़ी की शाखा किस कितने पार्ट में, तो दो पार्ट में। अरब सागर की शाखा कितने पार्ट में, तीन पार्ट में डिवाइड होती है। बंगाल की खाड़ी कौन कौन सी शाखा में डिवाइड होती है, एक डिवाइड होती है ब्रह्मपुत्र घाटी में एक जो मैदान है उसके, उससे होकर चली जाती है पंजाब तक, ठीक है। मतलब यहाँ कलकत्ता से अगर इंटर करेगी तो पंजाब तक चली जाती है, ठीक है। तो यहाँ वर्षा होती है। तो याद रखिएगा ये दो भाग में, इसलिए आपको डायग्राम के थ्रू ये बता दिया गया है कि ये दो पार्ट में डिवाइड होता है यहाँ पर, और यहाँ पर तीन पार्ट में डिवाइड होता है। चलते हैं यहाँ देखें, यहाँ कुछ फैक्टर देख लीजिए। जैसे क्वेश्चन पूछा गया था कि यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ पर आगरा है और यहाँ पर कौन सा है, ये दार्जिलिंग है। आपसे पूछा गया था आगरा और दार्जिलिंग, या ए सी आई I S का क्वेश्चन है। आई आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, लेकिन आगरा गर्म है और दार्जिलिंग ठंडा है, तो उसका कोई रीजन नहीं, मेन बहुत बड़ा रीजन नहीं है, मतलब बहुत वो वाला रीजन, एक ही रीजन है, ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। बस यही आपसे इंटरव्यू में पूछे कि क्या कारण है कि आगरा और ये दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर होते हुए भी आगरा गर्म रहता है और दार्जिलिंग ठंडा रहता है, तो आप सिर्फ सिंपल एक जवाब दीजिए, क्योंकि दार्जिलिंग क्या है, ऊंचाई पर स्थित है और आगरा मैदानी भाग में स्थित है, ठीक है, बस यही। अब ऐसे ही क्वेश्चन एक और बना था कि शिमला और अमृतसर, ये देखिए यहाँ पर लिखा गया अमृतसर और यहाँ पर शिमला, क्या कारण है, शिमला में अधिक ठंडी होती है, अमृतसर में उतना ठंडी नहीं होती, गर्म है। तो यही उसका भी रीजन है कि यहाँ पर शिमला ऊंचाई पर है और अमृतसर मैदानी भाग में है, ठीक है, ऊंचाई के साथ तापमान घटता है। बस यही आप दो मतलब एक ही आप रीजन बताएंगे और कुछ नहीं, ठीक है। अब पूछे आपकी भारत का सबसे सूखा स्थान कौन सा है, तो लेह बताएंगे। कहाँ पर, लेह बताएंगे। और अब पूछे कि सब भारत में सबसे ज़्यादा दैनिक तापांतर कौन होता है। दैनिक तापांतर मतलब क्या होता है कि अगर दिन में आपका तापमान कहाँ है 45 डिग्री सेल्सियस है, 40 डिग्री सेल्सियस है, तो रात में कितना हो जाता है, रात में माइनस में चला जाता है या 0 डिग्री सेल्सियस में चला जाता है या 10 डिग्री सेल्सियस में चला जाता है, ठीक है। तो वही ज़्यादा मतलब 45 से कहाँ पर चला गया, ये 45 से 5 डिग्री सेल्सियस पे, तो इतना अंतर कैसे आ जाता है, वो कहाँ पर आ जाता है, राजस्थान में। राजस्थान में जो रातें होती हैं वो मरुस्थली बहुत ठंडी होती हैं, ठीक है। तो सर्वाधिक दैनिक तापांतर, क्योंकि वहाँ पर जो मौसम होता है थोड़ा साफ होता है, जो ये वो वो गर्म हवाएं होती हैं वो ऊपर चली जाती हैं, जब वो ऊपर चली जाती हैं तो ठंडी हो जाती है, ठीक है, मतलब गर्म हवाएं जो उड़ जाती हैं, ठीक है। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में क्या होता है, सर्वाधिक दैनिक तापांतर होता है। आपसे कोई पूछे सर्वाधिक दैनिक तापांतर कहाँ होता है, तो राजस्थान के मरुस्थलीय भागों में होता है। ये सब क्वेश्चन के फॉर्म में आया हुआ है, हम डायग्राम के फॉर्म में समझा दिए हैं ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। अब यहाँ देखिए, तमिलनाडु में मानसून सामान्य महीने नवंबर दिसंबर में आता है। तो अभी आपको क्वेश्चन बताएंगे कि तमिलनाडु में मानसून कैसे आता है। अब देखिए, दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। हम जानते हैं जब जहाँ से ये प्रवेश करेगा, यहीं से प्रवेश करेगा तो इधर से मानसून तो ज़्यादा ही होगा। इधर से जब ऊपर जाती है, कितना ऊपर जाएगी तो उस साइड क्या होती है, मानसून की अवधि घटती है। मतलब अगर यहाँ पर कितना बारिश होगी, अगर यहाँ पर पंद्रह दिन लगातार बारिश होगी तो यहाँ पर चार ही पाँच ही दिन बारिश होगी, ठीक है। उत्तर भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि का वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। तो यहाँ पर अगर देखिए मानसून की जो अरब सागर है ये उत्तर से दक्षिण की ओर, मतलब दक्षिण से उत्तर की ओर घट रही है इसकी, और जो यहाँ पर बंगाल की खाड़ी की शाखा है कह रहा है कि यहाँ से ऊपर की तरफ, मतलब यहाँ पूरब है और इधर पश्चिम होगा, तो ये पूरब से पश्चिम की तरफ घटती है, तो ये भी सही है, ठीक है। कहाँ लिखा गया, पूरब से पश्चिम की ओर घटती है, मतलब कलकत्ता में अगर ज़्यादा बारिश होगी और इधर आ जाएगा पटना में, या इधर आ जाएगा कौन सा, इलाहाबाद में या बलिया में, ठीक है, तो यहाँ पर ज़्यादा बारिश होगी कंपेयर टू आगरा। तो आगरा में कम बारिश होगी, जितना बारिश आगरा प्रयागराज में होगी या बलिया में होगी या कलकत्ता में होगी। तो यहाँ पर ऐसे मतलब अगर आप देखे जाए पूरब से पश्चिम तक घटती है। और यहाँ पर जो अरब सागर की शाखा है ये क्या है, दक्षिण पश्चिम मानसून है, ये दक्षिण में ज़्यादा है और ऊपर मतलब उत्तर में कम है, ठीक है। ऐसे याद करिए, दोनों शाखा का याद कर लीजिए कहाँ से कहाँ तक घटती है। ये क्वेश्चन आपके पेपर में आया हुआ था। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ भी कुछ फैक्ट है। मासिनार ये सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है, तो ये तो आपके सिंपल ही क्वेश्चन, ये तो पता ही होगा कि मासिनाम चेरापूंजी, ठीक है, ये सब सबसे ज़्यादा वर्षा प्राप्त करते हैं, ठीक है। मासिनाम कहाँ है, मेघालय में, ठीक है। अब देखिए तेजपुर, एक क्वेश्चन पूछा गया था कि तेजपुर और कोच्चि के बीच पूछा गया था कि तेजपुर और कोच्चि ये उड़ीसा के आसपास पड़ता है और कोच्चि केरला में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आर्द्र जलवायु पाई जाती है कोच्चि में और तेजपुर में कौन सी आर्द्र जलवायु पाई जाती है। यहाँ पर देखते हैं मानसून का प्रत्यावर्तन, रिट्रीट ऑफ द मानसून, मतलब मानसून जब लौटना प्रारंभ करता है कब से करता है, तो एक सितंबर से लौटना प्रारंभ करता है पंद्रह सितंबर तक। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात के अधिकांश भागों से चला जाता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये एक सितंबर से पंद्रह सितंबर तक यहाँ से तो लगभग गायब ही हो जाता है मानसून, ठीक है। अब देखिए लौटती हुई पवनें बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण कर उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु पहुंचकर वर्षा करती है। अब आपका यही क्वेश्चन बनता है कि जो तमिलनाडु में वर्षा होती है वो किस कारण होती है, तो उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है तमिलनाडु में वर्षा। भी आगे चलेंगे इसके बारे में बताएंगे थोड़ा, क्योंकि इसी के बारे में डिटेल में क्वेश्चन आपके बहुत बार पूछा गया है। अब देखिए जो मानसून लौटता है, निर्वर्तन होता है, कारण क्या होता है, सूर्य का दक्षिणायन होना प्रारंभ हो जाता है, क्योंकि वो सितंबर अक्टूबर के आसपास क्या होता हमारे यहाँ बसंत या आ, आप कह सकते हैं थोड़ा सा ठंडी मौसम होना स्टार्ट हो जाता है अक्टूबर। तो सूर्य क्या होता है, यहाँ से चला ही जाता है। जब सूर्य दक्षिणायन हो, होगा तो क्या होगा, मानसून वैसे ही चला जाएगा, क्योंकि मानसून के लिए उच्च तापमान चाहिए, निम्न दाब चाहिए। उत्तर भारत में मौसम शुष्क हो जाता है, ठीक है। देखते नहीं ठंडियों में क्या होता है, मौसम बहुत शुष्क रहता है, ठीक है। तो आप तरह तरह की क्रीम लगाते हैं, ठीक है, जो ऑयली क्रीम होती है। निम्न वायुदाब की पेटी दक्षिण से पेटी दक्षिण की ओर खिसकना, जो निम्न वायुदाब की I T C Z की बात कर रहे हैं, वो पहले कहाँ था, हमारे यहाँ आया था, ठीक है। तो ये कहाँ चला गया, फिर अपने उधर नीचे चला गया, ठीक है। तो दक्षिण की ओर खिसकना, पश्चिम दक्षिण पश्चिम मानसून कमज़ोर हो जाना, ठीक है, सब कुछ मतलब यही सब कारण हो सकते हैं, ठीक है। अब देखिए I T C Z एक निम्न वायुदाब पेटी है जो भूमध्य रेखा पर स्थित होती है। अब देखिए I T C Z इतना प्रसिद्ध क्यों है, क्योंकि जो उत्तर की व्यापारिक पवन है और दक्षिण की व्यापारिक पवनें हैं इसी I T C Z पर आकर मिलती है, ठीक है। जब उत्तर की व्यापारिक पवनें दक्षिण की व्यापारिक पवनें जब आकर मिलती है तो इसी I T C Z भूमध्य रेखा पर यहीं पर निम्न वायुदाब क्रिएट हो जाता है, ठीक है, याद रहे। तो क्योंकि पवनें आ रही हैं, हमेशा पवनें कैसे चलती हैं, उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब, तो यहाँ पर उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब, यहाँ उच्च वायुदाब से, तो यहाँ पर I T C Z कहाँ, भूमध्य रेखा पर, याद रखिएगा। तो I T C Z क्या होता है, एक आपसे कोई भी पूछे कि I T C Z क्या होता है, एक निम्न वायुदाब पेटी होती है जो भूमध्य रेखा पर स्थित होती है, इतना याद रखेंगे बस। जब बारिश करना होता है भारत में तो उधर खिसक जाती है, नीचे बारिश करना होता है तो नीचे खिसक जाती है, बस यही, ठीक है। ये बारिश की एक पेटी ही है, पेटी जब सब बोले तो ये पेटी है, बारिश करने के लिए हर जगह जाती है, ठीक है। अब देखिए मानसूनी वर्षा की इसकी विशेषताएं क्या होती हैं। देखिए हमारे यहाँ जो मानसूनी वर्षा होती है, अगर आपसे कोई भी पूछे, मान लीजिए इंटरव्यूअर पूछ रहा है कि आप बताइए कि जो मानसूनी वर्षा आपके यहाँ होती है उसकी विशेषताएं क्या हो सकती हैं, तो आप क्या कहेंगे, हमारे यहाँ जो वितरण की असाम असाम असमानता होती है। कैसे देख रहे होंगे कि कहीं कहीं पर बारिश बहुत ज़्यादा हो जाती है और कहीं कहीं पर बारिश ही नहीं होती। मान लीजिए आप पटना में देख रहे होंगे या बिहार में देख रहे होंगे, बारिश काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, और वहीं देख रहे हैं आगरा में देख रहे हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देख रहे हैं, मथुरा में देख रहे हैं, बारिश नहीं होती। तो क्योंकि सभी बारिश तो इसी मानसून से हो रही है, ठीक है। तो बारिश की असमानता भी पाई जाती है, कहीं पर ज़्यादा बारिश, कहीं पर कम बारिश। मौसमी वर्षा होती है, आने मतलब महीने साल के दो ही तीन चार महीने में वर्षा होती है, ठीक है, हमेशा वर्षा नहीं होती। वर्षा की अनियमितता होती है, जहाँ चाहिए वहाँ नहीं, जहाँ नहीं चाहिए वहाँ बारिश हो जाती है। पर्वतीय वर्षा होती है, ठीक है, मेघालय के पठार वठार पर देखिए वहाँ सब पर्वतीय वर्षा होती है। वर्षा की निश्चित अवधि होती है, इसका मतलब मतलब जून जुलाई लगभग अगस्त इसी में बारिश हो जाती है और बारिश होती ही नहीं पूरे साल। मूसलाधार वर्षा होती है, मूसलाधार भी वर्षा होती है।
वर्षा की अनिश्चितता होती है, कोई निश्चित नहीं रहता है कब बारिश आ जाए कब नहीं, किसान भी परेशान रहते हैं, ठीक है। तो यही विशेषता बता दीजिएगा इतना। भारत में वर्षा का अनुपात कितना है, तो जो जैसे पूछा जाएगा कि भारत में किस प्रकार की हवाओं से, किस प्रकार से मानसून से ज़्यादा वर्षा होती है, तो दक्षिण पश्चिम मानसून जो होता है, यहाँ लिखा गया दक्षिण पश्चिम मानसून से लगभग चौहत्तर परसेंट बारिश होती है। सबसे ज़्यादा बारिश दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। पश्चिमी विक्षोभ से, अभी पश्चिमी विक्षोभ के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, पश्चिमी विक्षोभ से तीन परसेंट वर्षा होती है। मानसून वर्षा, मानसून पूर्व स्थानीय चक्रवाती वर्षा का कितना होता है, तीन परसेंट से। जैसे उड़ीसा के आसपास, बंगाल के आसपास देखते नहीं है, या गुजरात के आसपास चक्रवात नहीं आते हैं तब भी बारिश होती है, देखते नहीं खूब बारिश होती है। जो रिपोर्टर होते हैं, ठीक है, वो जाते हैं उसी बारिश में अपनी रिपोर्टिंग करते हैं, ठीक है। तो तो ये तीन परसेंट बारिश होती है। प्रत्यावर्ती लौटते हुए मानसून से लगभग तेरह परसेंट वर्षा होती है। जब लौटती हुई मानसून है उससे तेरह परसेंट। तो ये याद रखिएगा कौन किससे कितनी वर्षा होती है। अब देखिए मानसून जो ब्रेक होता है, मानसून का विच्छेद होता है, उसका क्या रीजन है, कारक है। तो पश्चिमी तट पर पवनों का समांतर प्रवाहित होना, ठीक है। तो पश्चिमी तट पर क्या होता है, जो पवनें होती हैं वो समांतर सीधे सीधे प्रवाहित होती है, तो ये भी एक फैक्टर हो जाता है मानसून के आने का या ब्रेक होने का। उत्तर भारत के मैदानों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र में परिवर्तन, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में कमी हो जाती है, ठीक है। तो यही होता है उत्तर भारत में मैदानों में उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र में परिवर्तन, वही I T C Z पूछ रहा है, और उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में कमी हो जाती है। निचले परतों में तापीय विलोमता, विलोमता क्या होता है, तापीय विलोमता हमेशा देखते होंगे ऊंचाई बढ़ने पर तापमान कम होने के बजाय क्या होता है, अधिक होता है, इन्वर्जन। जब हम हमेशा देखते हैं ऊंचाई बढ़ती, अभी शिमला वाला बात किए थे, जब तापमान बढ़ रहा, ऊंचाई बढ़ रही तो तापमान कम, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी आता है समय, कभी-कभी फैक्टर आता है कि ऊंचाई बढ़ने पर तापमान कम नहीं होता, ठीक है, बढ़ता जाता है, उसी को तापमान इन्वर्जन कहते हैं, ठीक है। ये कभी-कभी होता है, हमेशा नहीं होता है। ऊंचाई बढ़ने पर तापमान कम होने के बजाय अधिक होता है, उसे तापमान इन्वर्जन कहते हैं। टेम्परेचर इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर कहलाता है, तापीय विलोमता। ये भी बहुत बड़ा कारण होता है मानसून के ब्रेक होने का। आर्द्र वायु के आरोहण में बाधा होता है, ये भी, ठीक है। अब देखिए कर्नाटक और केरल में होने वाली मानसून वर्षा आम्र वर्षा होती है। क्या जो आम्र वर्षा होती है आमों के लिए, वो कर्नाटक और केरल में होने वाली मानसूनी वर्षा होती है। भारत के पश्चिमी विक्षोभ से औसत वार्षिक वर्षा लगभग तीन परसेंट अभी ऊपर ही बताए हैं। अब देखिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमेशा यहीं से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए उत्तर पश्चिम भारत में भूमध्य सागरीय और पश्चिमी विक्षोभ द्वारा प्रमुख क्षेत्र पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश। यह एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में वर्षा होती है किसके कारण? उत्तर पर यहाँ शीत ऋतु लिखा गया है, अगर गर्मी लिखा होता गर्म ऋतु में या ग्रीष्म ऋतु में, तो वहाँ पर ये बंगाल की खाड़ी की जो, जो शाखा होती है उससे बारिश होती रही है। लेकिन यहाँ पर शीत ऋतु लिखा गया है, शीत ऋतु मतलब जो पश्चिमी विक्षोभ के कारण बारिश होती है। तो यहाँ पर देख रहे हैं जितनी बारिश हो रही है, यहाँ भी जितनी कभी-कभी ठंडियों में देखे होंगे आपके यहाँ बारिश होती है, तो वो बंगाल की खाड़ी की शाखा से बारिश नहीं होती, वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण बारिश होती है जो भूमध्य सागर से यहाँ पर चलती हुई आती है। पहले ये पंजाब हरियाणा में बारिश करती है और कुछ पानी अगर बचा रहता है तो आके उत्तर पश्चिमी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी बारिश करती है। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। आपके पेपर में एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि क्या तमिलनाडु में उत्तर पश्चिमी विक्षोभ से बारिश होती है? नहीं होती। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि उत्तर पश्चिमी जो पश्चिमी विक्षोभ है ये इससे क्या तमिलनाडु में बारिश होती है? नहीं, तमिलनाडु में बारिश उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा सबसे ज़्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है। ठीक है, अगर हम तमिलनाडु की बात करें तो उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त होती है, इससे बताइएगा किससे? उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त होती है। किसमें? तमिलनाडु में ठंडी के महीने में लगभग 60 से पैंसठ सेंट पचहत्तर सेंटीमीटर की वर्षा होती है। तो पश्चिमी विक्षोभ से तो यहाँ पर पंजाब और पश्चिमी उत्तर आसपास उत्तर प्रदेश के आसपास बारिश होती है। तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी मानसून द्वारा, अगर आपसे वहाँ पूछ ले कि क्या पश्चिमी विक्षोभ के द्वारा तमिलनाडु में वर्षा होती है? नहीं होती है, पर उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा होती है, ये याद रखिएगा, इसलिए मैं बार बार बता रहा हूँ। व्यापारी देखिए मैं क्वेश्चन भी दिखाऊंगा कि आपका क्वेश्चन कैसे पूछा गया है। व्यापारिक पवनों के प्रभाव के कारण कहाँ पर बारिश होती है? ये पूर्वी जो घाटी मतलब पूर्वी मैदान है ये ये भारत का, यहाँ पर बारिश होती है। ठीक है, पूर्वी तटीय मैदान, तो पूर्वी तटीय मैदान में व्यापारिक पवनों के प्रभाव के कारण, ठीक है, बारिश होती है। सूर्य के दक्षिण गोलार्ध में होने के कारण उच्च दाब, वायु दाब, ये तो आई सी टी जेड वाला कॉन्सेप्ट है। ठीक है, अब देखिए, अब देखिए उच्च वायु दाब और पवन का प्रवाह कहाँ होता है? तो पवन का प्रवाह उत्तर पश्चिम भारत से पूर्व की ओर होता है। तो ये जो ठंडी में क्या होता है, उत्तर पश्चिम भारत से पूर्व की ओर होता है पवन का प्रवाह, याद रखेंगे किस तरह, इधर से होता है। ठीक है, अब ये कि uppcs 2009 में यही क्वेश्चन आया था कि उत्तर पूर्वी मानसून द्वारा सबसे ज़्यादा वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? तमिलनाडु है। उत्तर प्रदेश पीसीएस 2009 में क्वेश्चन आया है।
ऋतुएं क्या होता है? ऋतु वर्ष का एक छोटा कालखंड होता है जिसमें मौसम की दशाएं एक विशेष प्रकार की होती हैं। भारत में उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय दोनों प्रकार की जलवायु की दशाएं पाई जाती हैं। तो अगर आपसे पूछे कि भारत में किस प्रकार की दशाएं पाई जाती हैं, तो उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय दोनों प्रकार की जलवायु की दशाएं पाई जाती हैं। ऋतुओं के प्रकार, अगर मौसम वैज्ञानिक जैसे हम सब क्या करते हैं कि ये ऋतु कितने प्रकार के होती हैं? तीन प्रकार के, लेकिन जो मौसम वैज्ञानिक होते हैं वो चार भागों में बांटते हैं। जैसे शीत ऋतु एक बांटते हैं तो वो पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च तक बांटते हैं। एक ग्रीष्म ऋतु बांटते हैं सोलह मार्च से पंद्रह जून तक बांटते हैं। और वर्षा ऋतु सोलह जून से पंद्रह सितंबर तक बांटते हैं। शरद ऋतु या मानसून का निर्वर्तन सोलह सितंबर से चौदह दिसंबर तक बांटते हैं। तो ये वैज्ञानिक की भाषा है जो चार भागों में बांटते हैं, तो ये याद रखेंगे। अब देखिए परंपरागत, भारत की परंपरागत ऋतुएं, ये सब, अब ये सब मत सोचिएगा ये भी आएगा आपके 2021 के पेपर में, आर ओ आर ओ के पेपर में ये क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है, ठीक है, कि बसंत वाला चैत्र बैसाख मार्च अप्रैल, तो ठीक है याद कर लीजिए, अभी भी आ सकता है आपके पेपर में। तो देखिए वसंत क्या है? बसंत भारतीय महीना चैत्र और बैसाख, ठीक है, मार्च और अप्रैल में, ठीक है, याद रखेंगे जो बसंत होता है चैत्र और बैसाख, और अंग्रेजी महीना कौन सा होता है? मार्च अप्रैल। अगर जैसे घर पे कुछ लोग कहते हैं चैत्र चल रहा बैसाख चल रहा है, तो क्या होता है वो आप समझ जाइएगा मार्च अप्रैल चल रहा है। अगर ग्रीष्म में पूछ रहा है, ग्रीष्म चल रहा है, तो आप क्या कहेंगे? जेठ आषाढ़ चल रहा है, तो मतलब क्या कहेंगे? मई जून का महीना चल रहा है, जेठ आषाढ़, तो जेठ आषाढ़ अभी लगभग आषाढ़ बीत गया है, ठीक है। अभी क्या होगा? सावन, अभी सावन नहीं चल रहा है, जो भगवान शंकर भोलेनाथ का सावन का महीना चल रहा है अभी, तो उसी को जो वर्षा वाला होता है, ठीक है, वो जुलाई अगस्त। तो अभी क्या है? सावन और इसके बाद भाद्रपद, तो सावन और भाद्रपद जुलाई अगस्त में। आश्विनी और कार्तिक सितंबर और अक्टूबर चलता है। कार्तिक माह जो अक्टूबर महीना होता है जिसमें आम के पौधों की ज़्यादा बैठ मतलब उसको बैठाया जाता है, ठीक है, और ये वो सितंबर अक्टूबर में होता है। मार्गशीर्ष पौष, तो नवंबर दिसंबर, पूस, घर पे ऐसे लोग सब लोग पौष, ठीक है, पूस बोलते हैं, पौष। माघ फागुन, माघ फागुन जनवरी और फरवरी, तो माघ फागुन कौन सा होता है? जनवरी फरवरी। तो ऐसे ये क्वेश्चन आपके पेपर में आर ओ आर ओ में आया है वो, इसलिए मैंने पूरा लिख दिया, ठीक है, ताकि आपको याद रहे, ठीक है। अब देखिए सबसे कम वर्षा कई बार बताएं लेह में होती है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बताऊं कि कोलकाता, पटना और दिल्ली में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है, तो कोलकाता में सबसे ज़्यादा, फिर पटना में, फिर दिल्ली में, ठीक है। कोच्चि में, फिर कोलकाता में, कोच्चि में तो ज़्यादा होगी, यहीं से आ ही रहा मानसून, फिर पटना में, फिर दिल्ली में। ऐसे ये क्वेश्चन पूछा गया था किसी पेपर में कि चारों में बताइए कहाँ सबसे ज़्यादा, पहले कोच्चि में, फिर कोलकाता में, फिर पटना में, फिर दिल्ली में। इधर से जितना जाएंगे वो घटता जाता है, ठीक है।
अब देखिए, ये देखिए, यही पश्चिमी विक्षोभ पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती जाती है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया आपके, जैसे ये देखिए हमने इधर थोड़ा सा डार्क किया, इधर थोड़ा सा हल्का किया, इसलिए ताकि आपको याद हो जाए। पश्चिमी विक्षोभ पश्चिम से पूर्व की ओर घटती जाती है और देखिए ये पूरब से पश्चिम की ओर ये घटती जाती है, जो बंगाल की खाड़ी की शाखा है, ठीक है। ये ब्लू कलर से हमने डिनोट कर दिया है। ये क्या होता है, पूरब से पश्चिम की तरफ घटती जाती है। तो दोनों में यही अंतर आप समझ जाइएगा, बस अब तो समझ ही गए होंगे इतना बताया। जो भारत में क्या होता है, गर्मियों के महीने में लू चलती है, ठीक है। अभी तो ख़त्म हो गया शायद लू, अभी अभी एक दो महीने पहले देखेंगे लू चल रही होगी, ठीक है। तो उसको लू को क्या कहते हैं, उसको लू कहते हैं। जो गर्म शुष्क हवा चलती है भारत में, उत्तर भारत में ज़्यादा चलती है, उसको लू कहते हैं। भारत में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? पश्चिमी घाट में होती है, हिमालय क्षेत्र में होती है और मेघालय में होती है। लगभग 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। तो क्वेश्चन आपके यही पूछा गया था कि भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है, तो पश्चिमी घाट, हिमालय क्षेत्र, मेघालय, ये सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र कहलाते हैं, ये याद रखेंगे। अब देखिए भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की परिभाषा में वर्षा का दिन, अगर आप ऐसे नहीं कर सकते कि आज वर्षा हुई, आज ये वर्षा का मौसम दिन था, उसके लिए वैज्ञानिक ने डिसाइड किया है कितना सेंटीमीटर तक या कितने घंटे तक बारिश होगी, तो उसको वर्षा का दिन बोला जाएगा। तो 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर या उससे ऊपर अगर वर्षा होती है तो यही वर्षा का दिन कहा जाएगा। ये नहीं कि 2.4 हो जाए तो वर्षा का दिन, वो वर्षा का दिन काउंट नहीं होगा, ठीक है। 2.5 मिलीमीटर ये ही वर्षा का दिन, अगर इतना बारिश हो जाती है तो वर्षा का दिन यही कहलाएगा। भारत में अंतर्देशीय जलमार्गों का पर्याप्त विकास नहीं हुआ है क्योंकि भारत के अधिकतर भागों में वर्षा साल के 4 महीनों में होती है। किसमें? साल के 4 महीनों में होती है। ये क्वेश्चन पूछा गया था पेपर में कि ये कारण पूछा गया था, रीजन पूछा गया कि भारत में जो अंतर अंतर्देशीय जलमार्ग, अंतर्देशीय जलमार्ग जैसे भारत है इसके अंदर मान लीजिए यहाँ से यहाँ जाना हुआ, ठीक है, जलमार्ग यहाँ से यहाँ तक जाना हुआ, तो इसका विकास ज़्यादा नहीं हो पाया है क्योंकि वर्षा पूरे साल होती नहीं, 4 महीने में होती है, आधा पानी बैठ बाकी समुद्र में चला जाता है, फिर वही सूखा वाला स्थिति आ जाता है जब तक बारिश नहीं होती। तो इसीलिए कहाँ पर जब पानी ही नहीं मिल रहा है पीने को तो वहाँ पर जलमार्ग कहाँ बना देंगे, ठीक है। तो ये यही है, तो याद रखिएगा जलमार्ग क्यों नहीं बन पाता, क्योंकि उतना पर्याप्त वर्षा ही नहीं होता, सिर्फ 4 ही महीने में होता है, 4 महीने ही वर्षा होती है। तो I hope, अब यहाँ देखिए एक चीज़ छोड़ गया यहाँ पर, असम के पश्चिम बंगाल में बैसाख महीने में चलने वाली भयंकर और विनाशकारी वर्षायुक्त पवने काल बैसाखी कहते हैं। काल बैसाखी को असम में बार्डो ई लिचिला कहा जाता है। असम में बार्डो इचिला कहा जाता है कि कहाँ पर? असम में काल बैसाखी को, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। तो अभी चलते हैं, हम क्वेश्चन करते हैं, ज़्यादा आपका क्लियर कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है। तो जितना भी हमने पढ़ाया है ये सभी क्वेश्चन के फॉर्म में आपके पेपर में पूछे गए थे। एक बार जब मैंने पढ़ा दिया है तो इनको क्या करिए, इनको एक बार खुद से पढ़ लीजिए, रिवीजन करते हुए दस पंद्रह मिनट इस पर दे दीजिए, आपका टॉपिक काफ़ी क्लियर हो जाएगा। और इसके बाद क्वेश्चन करिए, ठीक है। आप ghatna chakra तो आपके पास होगा, वहीं से क्वेश्चन किया करिए जो मैंने पढ़ाया उसी कॉन्सेप्ट पर। भारतीय उपमहाद्वीप में ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान और निम्न वायु दाब, यही I T C Z आ गया जब हमारे यहाँ, तो उच्च वायु तापमान और क्या होता है, निम्न वायु दाब होता है। हिंद महासागर की वायु कर्षण करते हैं जिसके कारण प्रवाहित होती है, जिसके कारण क्या प्रवाहित होती है, तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून होता है। क्या होता है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून होता है। जब उच्च तापमान और निम्न दाब होता है तो दक्षिण पश्चिमी मानसून आता है हमारे यहाँ। कौन सा सबसे सूखा वाला स्थान है? तो सूखा वाला सबसे स्थान कौन सा है? लेह सबसे सूखा वाला स्थान है। भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो राजस्थान के मरुस्थलीय भाग क्षेत्रों में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है। राजस्थान में दिन में आपका टेम्परेचर पचास तक चला जाता है, रात में जीरो आ जाता है, ठीक है, चार आ जाता है, पाँच आ जाता है, ठीक है। तो ये राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। अब देखिए यहाँ पर आई एस दो हज़ार बारह का क्वेश्चन है। देखिए अभी कितना आराम से आप करते हैं इसको। दक्षिण पश्चिम दक्षिण भारत से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती जाती है। अभी हमने बताया कि अगर भारत है ये तो हमेशा दक्षिण भारत में ज़्यादा वर्षा होगी और उत्तर भारत में कम वर्षा होती है, ये दक्षिण पश्चिम मानसून की। तो याद रखिएगा नीचे दक्षिण ज़्यादा अवधि होगी, ठीक है। और हम अभी बताएं कि यहाँ पंद्रह दिन होगा तो यहाँ पाँच ही दिन वर्षा होगी, तो यह अवधि घटती जाती तो एकदम आपका सही है। उत्तर भारत के मैदानों में वृष्टि वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। अब देखिए यहाँ पर कहें वार्षिक वृष्टि की, उत्तर भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। वार्षिक वृष्टि मतलब जो आपका ये बंगाल की खाड़ी शाखा नहीं है, तो ये अभी हमने बताया कि बंगाल की जो खाड़ी की शाखा है वो पूर्व से क्या होता है, जैसे पूर्व से कलकत्ता है तो कलकत्ता में ज़्यादा बारिश होगी, और यहाँ पर क्या है ये मान लीजिए आगरा है, ठीक है, या लखनऊ है, तो वहाँ पर कम बारिश होगी, तो कलकत्ता में ज़्यादा बारिश होगी या पटना में ज़्यादा बारिश होगी, प्रयागराज में ज़्यादा बारिश होगी। और जैसे उत्तर की ओर जाएंगे, चाहे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गाजीपुर, गाज़ियाबाद, या आप जाएंगे आगरा जाएंगे, ठीक है, अलीगढ़ जाएंगे, मथुरा जाएंगे, वहाँ पर बारिश कम होती जाती है। तो पूर्व से पश्चिम की तरफ बारिश कम हो जाती है, पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है, ये भी सही है। तो एक और दो दोनों सही है। अब देखिए यहाँ पर ये भी ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन कहाँ आया है, UPPCS 2022 में क्वेश्चन आया है। अब देखिए इसमें क्या कर रहा है, आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित है, किंतु जनवरी में आगरा का तापमान 16 डिग्री सेल्सियस होता है और दार्जिलिंग का तापमान 4 डिग्री सेल्सियस होता है। तो हमने क्या बताया था कि ऊंचाई के साथ तापमान घटता जाता है, विरल वायु के कारण मैदानी प्रदेशों में तुलना में प्रदेशीय प्रदेश अधिक ठंडे होते हैं। तो आपको सिर्फ एक ही चीज़ याद करना है, जहाँ ऊंचाई होगी वहाँ तापमान ज़्यादा होगा, चाहे वो एक ही अक्षांश में हो चाहे दो अक्षांश में हो, उससे नहीं मतलब है। जहाँ पर तापमान ऊंचाई ज़्यादा होगी तापमान घटेगा, ठीक है। कहीं कभी कभी नहीं घटता, हमेशा घटता है। जो नहीं, जब नहीं घटता तो तापमान का इन्वर्जन कहलाता है, ठीक है, वो इसमें नहीं है इस केस में। तो याद रखिएगा आगरा का तापमान 16 डिग्री और दार्जिलिंग का 4 डिग्री, ऊंचाई का इसमें फैक्टर है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों ही सही है, ए और बी दोनों ही सही है, और ए आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है कि ऊंचाई के साथ में तापमान घटता है। अमृतसर और शिमला का लगभग एक ही अक्षांश है, परंतु उनकी जलवायु में भिन्नता कारण क्या है, तो क्या है, ऊंचाई में भिन्नता, ठीक है। अमृतसर और शिमला, अभी हमने बताया ये अमृतसर था, ये यहाँ शिमला था, एक ही अक्षांश पर स्थित था, लेकिन उसने ऊंचाई की भिन्नता के कारण यहाँ पर बर्फ पड़ता है शिमला में, अमृतसर में नहीं पड़ता है, तो ऊंचाई की भिन्नता के कारण, ठीक है। निम्न ऋतुओं में भारतीय कैलेंडर के अनुसार कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए, कौन सा पहले आया कौन सा बाद में है। आर ओ आर ओ देखिए 2021 में यही क्वेश्चन पूछा गया था, तो पहले कौन सा आया, तो पहले कौन सा आता है भारतीय कैलेंडर के अनुसार बसंत आता है। बसंत के बाद गिर ग्रीष्म में आता है कि वर्षा आता है, तो पहले ग्रीष्म में आता है फिर वर्षा आता है, ठीक है। तो तीन के बाद दो आ जाएगा, तीन के बाद दो आ गया, फिर वर्षा आता है, फिर लास्ट में शरद आता है, ठीक है। तो ये बी वाला यही सही हो जाएगा। यूपी आर ओ आर ओ 2021 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं उत्तर पूर्वी मानसून में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है। उत्तर पूर्वी मानसून में से, ये देखिए उत्तर पूर्वी मानसून से, हम पश्चिमी विक्षोभ नहीं कर रहे हैं, उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है, तमिलनाडु है। UPPCS 2009 में आया हुआ है क्वेश्चन। अब देखिए कौन सा दो लगभग एक ही अक्षांश पर अवस्थित है, फिर भी उनकी वार्षिक मात्रा में कुल अंतर सो स्पष्ट है। तो वो कौन कौन से स्थान है जहाँ पर क्या है एक ही स्थान, मतलब एक ही मतलब अक्षांश पर स्थित है, लेकिन उनकी कुल मात्रा का अंतर स्पष्ट है। तो कौन सा होगा आपका यहाँ पर, तो यहाँ पर अजमेर और शिलांग होगा। अजमेर में देखिए बारिश, राजस्थान में बारिश, शिलांग कहाँ पर है? मेघालय में है। तो यहाँ पर मेघालय में जान ही रहे हैं, गारो खासी जयंतिया में इतनी बारिश होती है, ये अजमेर में। तो यहाँ पर क्या है, एक ही अक्षांश पे हैं, लेकिन ऊंचाई यहाँ ज़्यादा है, पहाड़ियाँ हैं, या अजमेर में नहीं है। तो यहाँ बारिश कम होगी, यहाँ पर ज़्यादा होगी। तो यही आपको बार बार इसी समय पूछता है कि एक ही अक्षांश पर होते हुए कहाँ पर, तो अजमेर और शिलांग एक ही स्थान पर, लेकिन बारिश का अंतर पाया जाता है अधिक। एक मौसम में विज्ञान केंद्र औसत वार्षिक वर्षा तापमान 26 डिग्री सेल्सियस की औसत वार्षिक वर्षा तिरसठ सेंटीमीटर, इसके तापमान का वार्षिक परिसर 9 डिग्री सेल्सियस से संदर्भित करता है। तो कौन सा स्थान संदर्भित करता है? तो हमने अभी बताया था कि लगभग 60 से 75 के बीच में यहाँ वार्षिक वर्षा होती है। कौन सा स्थान बताया था? तमिलनाडु। तमिलनाडु मतलब चेन्नई हमने बताया था। यहाँ पर ऊपर देखिए हर एक चीज़ को हमने आपको बताने का प्रयास किया, इसी में रहता है, ठीक है। कहाँ पर अभी मैं दिखाता हूँ आपको, ये यहाँ यहाँ देखिए 60 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक कोरोमंडल तट पर। कभी भी आपसे पूछे कि उत्तर पूर्वी मानसून से बारिश कोरोमंडल तट पर कहाँ पर किस से बारिश होती है? उत्तर पूर्वी मानसून से। चेन्नई में कहाँ से बारिश होती है? उत्तर पूर्वी मानसून से। तमिलनाडु में उत्तर पूर्वी मानसून से, ठीक है। अब देखिए वही क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछ लिया गया था। कहाँ पे गया था क्वेश्चन? ये देखिए, ये यहीं पर, यहाँ ये, हाँ ये देखिए तिरसठ सेंटीमीटर लिखा गया है, ठीक है। तो 60 से 75 के बीच में ये चेन्नई वाला आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एक मिनट चलते हैं, जैसे ये उधर उधर हो गया, ठीक है। अब देखिए कौन सा क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय नगरों में समान वर्षा अवरोही क्रम में कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? कोच्चि में, फिर कोलकाता में, फिर पटना में, फिर दिल्ली में। ये है आपका, देखिए सिंपल क्वेश्चन आया था। अब भारत में वर्षा का अधिक होते हुए भी यह देश प्यासी धरती का समझा जाता है, जिसका कारण क्या है? तो क्या है इसका प्यासी धरती का समझा जाता है, तो इसका कारण क्या है? तो यहाँ पर वर्षा का पानी तेज़ी से बह जाना सही है, नदियों के थ्रू समुद्र में तेज़ी से बह जाता है। वर्षा का पानी शीघ्रता से भाप बनकर उड़ जाता है, क्योंकि गर्मियाँ हमारे यहाँ इतना होती हैं, ठीक है, उसके लिए उड़ जाता है। जैसे बारिश हुई, देखते हैं कुछ दिन में पता ही नहीं चलता, तीन ही चार दिन में पता चलता बारिश ही नहीं हुई है, ठीक है। वर्षा का कुछ थोड़े ही महीनों में ज़ोरदार बारिश होता है, सिर्फ जुलाई अगस्त में बारिश होती है इसको, और पूरे साल होती ही नहीं। उपयुक्त सभी सभी फैक्टर यहाँ पर काम आते हैं, ठीक है, करते हैं। अब देखिए मौसम विभाग के अनुसार की परिभाषा के अनुसार वर्षा का दिन वह है जब किसी विशेष स्थान पर वर्षा की मात्रा इस प्रकार होती है। तो कितना होती है? तो वर्षा की मात्रा 2.5 मिलीमीटर से ऊपर, ठीक है, इतना होता है 24 घंटे में 2.5 मिलीमीटर से अगर ऊपर है तो वो वर्षा का दिन कहलाता है। कितना? वर्षा का दिन कहलाता है। डी वाला आपका सही हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखते हैं, गंगा के मैदान में यदि कोई पश्चिम से उत्तर, कोई पश्चिम से उत्तर पश्चिम को चले, मतलब पश्चिम से उत्तर पश्चिम की तरफ चले तो मानसून की वर्षा घटती हुई मिलती है, ठीक है। गंगा के मैदान का ज्यों ज्यों ऊपर बढ़ता है आर्द्रताधारी मानसून पवन और ऊंची जाती है, तो ठीक है। तो ये इसमें कौन सा आपका सही है? तो आपको कह रहा है अगर आप गंगा के मैदान में यहाँ मान लीजिए खड़े हैं, इधर पश्चिम या उत्तर पश्चिम की तरफ चलें, पश्चिम मतलब इस साइड या चलें, एकदम सीधे इस साइड चलें या थोड़ा सा उत्तर पश्चिम की तरफ इस साइड में चले, ठीक है। मतलब यहाँ पे हैं तो चाहे इस साइड से चले चाहे इस साइड से चले, ठीक है। तो कह रहे हैं वर्षा की मात्रा घट, अब मान लीजिए यहाँ पर आप पटना में खड़े हैं, थोड़ा सा उत्तर पश्चिम की तरफ चल रहे हैं या इस साइड चल रहे हैं सीधे सीधे, तो यहाँ पर वर्षा कम होगी, यहाँ भी वर्षा कम होगी, पटना में ज़्यादा होगी। तो यही कह रहा पहला, तो पहला वाला तो एकदम सही है। गंगा के मैदान में ज्यों ज्यों ऊपर बढ़ता जाता है आर्द्रताधारी मानसून पवन और आर्द्रताधारी मानसून पवन और ऊंची जाति मिलती है। तो यही है, जब बारिश कम होगी तो आर्द्रता भी कम होगी, ठीक है। तो क्या होता है, आर्द्रता कम होती जाती है, तो ये भी दोनों ही सही है। तो जब आर्द्रता कम होती है तो बारिश भी कम होती है, तो ये वाला कौन सा, पहला वाला ही सही है। अब भारत में अंतर्देशीय जलमार्गों का पर्याप्त विकास नहीं हुआ है, क्योंकि भारत में अधिकतर भागों में वर्षा चार वर्षा साल के चार महीनों में ही होती है। अब तो इतना भी कम नहीं हो, अब तो चार महीने भी नहीं होती, सूखा ही पड़ जाता है, ठीक है। तो क्या है इसमें कौन सा सही होगा, पहला, क्योंकि ये दोनों सही है, व्याख्या भी सही कर रहा है, क्योंकि कुछ ही महीनों में बारिश होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से, तो दक्षिण पश्चिम मानसून से सबसे कम वर्षा चेन्नई में होती है। कहाँ पर? चेन्नई में होती है। अब देखिए, भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा होती है। तो भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा कहाँ होती है? उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में वर्षा किससे होती है? तो उत्तरी मैदानों में पूछ रहा है तो ये पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है, ठीक है। शीत ऋतु पूछ रहा है, अगर यहाँ गर्म होता तो वो बंगाल की खाड़ी की शाखा वाला होता, लेकिन क्या पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है शीत ऋतु में वर्षा उत्तरी मैदानों में। भारत के उत्तरी मैदानों में जाड़ों में कुछ वर्षा होती है, जाड़ों में उत्तर पूर्वी मानसून सक्रिय होता है। हाँ देखिए, जाड़ों भारत के उत्तरी मैदान में क्या होता है, जाड़ों में वर्षा होती है। अब जाड़ों में क्या होता है, उत्तर पूर्वी मैदान, जाड़ों में उत्तर पूर्वी मानसून सक्रिय होता है। तो दोनों तो सही है, लेकिन व्याख्या सही नहीं कर रहा है। क्यों? देखिए, भारत में उत्तरी मैदानों में जो वर्षा होती है वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। ये उत्तरी पूर्वी मैदान, उत्तर पूर्वी मानसून जो होता है, इस ये तमिलनाडु के तट पर बारिश करता है। और यहाँ कह रहा है उत्तर पूर्वी मैदान तो वो उत्तरी मैदान, तो उत्तरी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है। उत्तर पूर्वी से ये तमिलनाडु के तट पर होती है, लेकिन सक्रिय तो होता है, ये यहाँ पर भले ना दिया हो कि ये, लेकिन उत्तर पूर्वी मानसून जाड़ों में सक्रिय होता है, लेकिन ये कहाँ, यहाँ वर्षा करती है, ना कि यहाँ वर्षा करती है। यहाँ पर पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है। तो दोनों सही है, लेकिन व्याख्या नहीं। अगर यहाँ लिखा होता पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होता तब सही होता, ठीक है। तो ये उत्तर पूर्वी मानसून कहाँ पर वर्षा करती है? ये तमिलनाडु के तट पर वर्षा करती है। कहाँ पर? तमिलनाडु के तट पर वर्षा करती है। भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान और पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े होने वाली क्रमशः मात्रा कम होती जाती है। तो पश्चिमी विक्षोभ में हमेशा देखेंगे पश्चिम से पूरब की, यहाँ से जब चलेंगे इस साइड से चलेंगे तो ये घटती जाती है, मतलब यहाँ ज़्यादा होगा, यहाँ पर कम होगा, यहाँ पर और कम होगा, तो ये घटता जाता है। तो कहाँ पश्चिम से पूरब की ओर कम से कम होती जाती है। अगर हम कहें पश्चिमी विक्षोभ मतलब पंजाब में ज़्यादा बारिश होगी, उससे कम हरियाणा में, उससे कम दिल्ली में, उससे कम पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बारिश होगी, ऐसे बारिश होती है, ठीक है, कम थोड़ा सा ऐसे, नहीं तो आप पूरब से पश्चिम लगा दें, ठीक है। ये वाला ये वाला कॉन्सेप्ट बंगाल की खाड़ी वाला मत लगाइएगा यहाँ पर, यहाँ पश्चिमी विक्षोभ पूछ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर प्रतिचक्रवाती स्थितियाँ शीत ऋतु में तब बनती है जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायु ताप निम्न होता है। उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा निम्न ताप वाली प्रतिचक्रवाती स्थितियाँ पैदा करती हैं। तो इसमें कौन सा सही है? देखिए पहला तो सही है, प्रतिचक्रवाती स्थितियाँ शीत ऋतु में तब बनती है जब वायुमंडलीय दाब उच्च होता है और वायुताप निम्न होता है, तो पहला वाला सही है। उत्तर भारत में शीतकालीन वर्षा निम्न तापों वाली प्रतिचक्रवाती, देखिए ये पहले से ही हमारे यहाँ मौजूद हैं, जो प्रतिचक्रवाती एंटी साइक्लोन की स्थितियाँ हमारे यहाँ पहले से मौजूद हैं, ये शीतकालीन की वर्षा की ज़रूरत नहीं होती। देखिए कभी-कभी गर्मियों में साइक्लोन आ जाते हैं, एंटी साइक्लोन आ जाते हैं, तो इसमें इसका कोई फैक्टर नहीं होता है, ठीक है। सिर्फ आपका ए सही है परंतु आर गलत है, ये आई एस में पूछा गया था, ठीक ठीक है। आज आपका थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया है, ठीक है, तो थोड़ा सा ज़्यादा ही मतलब कॉन्सेप्ट समझाना था यहाँ पर, क्योंकि ये जलवायु का था, तो मतलब इतने मतलब अगर कम समय में हम 20-25 मिनट में नहीं समझा सकते थे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।